रोस की ताजा खबरे सुनने के लिए सस्क्राइब करें बी एच बीसी न्यूस चैनल साथी रोस के नोटिफिकेशन जानने के लिए दबाए बेल आइकन साथी हमें अपनी राय देने के लिए हमारी वीडियो पर कॉमेंट करके बताए और वीडियोस को लाइक और शेर करना बिलकुल ना भूले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोधी ने चंद्रियान की यातरा को सांदार और जानदार बताते हुए कहा कि परिणाम अपनी जगे हैं लेकिन मुझे और पूरे देश को अपने वैग्यानिकों इंजिनियरों आप सभी के प्रयासों पर गर्व है पीम मोधी सनिवार को बैंगलूलू के इस्रो सेंटर से देश को संबोधित कर रहे थे प्रदानमंत्री ने वैग्यानिकों से कहा हर मुझकिल हर संगर सरकटनाई हमें कुछ नया सीख कर जाती है कुछ नई अविस्कार नई टेकनोलोजी के लिए प्रेरित करती है और इसी से हमारी आगे की सफलता तै होती है कि यान का अगर सबसे बड़ा सिक्षण कोई है तो वो है विज्ञान इस्तरों के मिस्ष्ण कंट्रोलर सेंटर से प्रदानमंत्री ने अपने संबोधन में कहा विग्यान में विफलता नहीं होती है, केवल प्रयोग और प्रयास होते हैं, उन्होंने का हमें सबक लेना है, सीखना है, हम निश्चित्रूप से सफल होंगे, काम्याबी हमारे साथ होगी मोधी चांद पर सॉफ्ट लेन्डिंग का सीधा नजारा देखने के लिए यहाँ इस्ट्रोग केंदर पहुंचे थे, हालनकि लेन्डर से संपर को तूट जाने के कारण सॉफ्ट लेन्डिंग के बारे में कोई सूचना नहीं मिली, भारत के महत्वकांची स्पेस मिसन चंद् चंद्रियान 2 के विक्रम लेंडर का चांद पर कदम रखने से पहले इस्ट्रोग से संपर में बूट गया, चंद्रियान 2 मिसन के साथ इस्ट्रोग के पूरी टीम ने अनुकरणिया, प्रतिवधिता और साहस दिखाया है, देश को इस्ट्रोग गर्व है, प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने वैग्यानिकों का होसला बढ़ाया है, बीम ने कहा कि आप सब के गुरुसार्थ से हम आगे की सफल यात्रा करेंगे, प्तान मंत्री नरेंद्र मोदी ने ट्वीट करके कहा कि भारत को अपने वैग्यानिकों पर गर्व है, उन्होंने अपने प्रतिसाद लेंडर विक्रम और प्रक्यान रोवर नुक्सान हुआ है। जबकि बागी पिचारना भी प्रतिसाद चंद्रियान 2 और्बिटर अभी वी चंद्रमा का सफलता पूरक चक्कर काट रहा है। एक साल मिसन अवदी वाला और्बिटर चंद्रमा की कई तस्वीरें लेकर इस्तरों को बेज सकता है। अधिकारी ने कहा कि और्बिटर लेंडर की तस्वीरें भी लेकर बेज सकता है जिससे उसकी स्थिति के बारे में पता चल सकता है। लेंडर को रात लगबग एक बचकर 38 मिनट पर चान की सताय पर लाने की प्रक्रिया शुरू की गए लेकिन चान पर नीचे की तरफ आते समय दो दसमलर एक किलो मिटर की उचाई पर जमीनी इस्टेशन से इस्टरों का संपर तूट गया विक्रम नराफ ब्रेकिंग और फाइन ब्रेकिंग चरोणों को सफलता पूरा कर लिया लेकिन सॉफ्ट लेंडिंग से पहले इसका संपर धर्ती पर मौजूद इस्टेशन से तूट गया प्यूरो रिपोर्ट भी एच बीसी नीज़ और कॉमेंट करके बताए और वीडियोस को लाइक और शेयर करना बिल्कुल न भूलें